UP Madarsa Act 2004 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल हाई कोर्ट ने घोषित किया था, जिस पर Supreme Court ने आज रोक लगा दी है। हमारे साथ Madarsa की तरफ से वकील प्रदीप यादव जी हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करते हैं। सर, फैसला क्या रहा?
ऑनरेबल हाई कोर्ट इलाहाबाद की लखनऊ बेंच ने जो 22 मार्च 2024 को आर्डर पास किया था, जिसमें Madarsa Act 2004 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया था, उसको आज ऑनरेबल Supreme Court के तीन सीजीआई की अध्यक्षता वाली तीन जजों की पीठ ने नोटिस करके स्टे कर दिया है और जुलाई के सेकंड वीक में उसको फाइनल डिस्पोजल के लिए रख दिया है।
अब सवाल ये उठता है कि क्या जो हाई कोर्ट का फैसला आया था उसके पहले जो नियम चल रहा था वो अब फिर जारी हो गया?
निश्चित तौर पर जब हाई कोर्ट के फैसले को स्टे कर दिया है ऑनरेबल Supreme Court ने, तो जो 2000 मतलब 22 मार्च 2024 के पहले चल रहा था, सेम सिचुएशन फिर से अराइज हो गई है। इसमें इतनी सी बात आई थी कि चूँकि Allahabad High Court में स्टेट ने जो है Madarsa Act का सपोर्ट किया था, यहाँ आकर के जस्ट उसका अपोज करने लगे और ये कहते हुए कि हमने Allahabad High Court के फैसले का कंप्लायंस कर दिया है। लेकिन मुझे एक चीज़ नहीं समझ में आया कि Allahabad High Court के फैसले का कंप्लायंस दो दिन पहले ही क्यों किया गया, जबकि Allahabad High Court ने आर्डर पास किया था 22 मार्च 2024 को और उसमें ये चीज़ कहा गया था कि फोर्थ विथ कंप्लायंस का था, तो दो दिन पहले क्यों कंप्लायंस किया गया? क्या स्टेट ने कुछ इस तरह की स्ट्रेटजी अप्लाई, जब दो दिन पहले लिस्ट जो है पब्लिश हो गई, मैटर Supreme Court में आ चुका है, सीजीआई के सामने लग चुका है, तो उसको क्यों कंप्लायंस किया? केवल स्टेट ने यहाँ पर यही एक डिफेंड लिया कि नो डाउट है कि हमने Allahabad High Court में Madarsa Act का सपोर्ट किया था, लेकिन चूंकि हमने एक्ट हाई कोर्ट के आर्डर का कंप्लायंस कर दिया है, इसलिए हम सोचते हैं कि इसको रिपील करने में हमें टाइम लगेगा। लेकिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने इस बात को मना कर दिया और उन्होंने स्टे कर दिया।
कहीं ना कहीं यूपी सरकार ने भी इस बात की तरफ इशारा किया कि हाँ, वहाँ पे धार्मिक शिक्षा दी जाती थी, जबकि अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि वो एक सब्जेक्ट था सिर्फ, जो कुरान की बात है वो सिर्फ सब्जेक्ट है। उस
नहीं, मैं इस चीज़ से वो कहता हूं कि जो स्टेट कह रही है कि वहाँ पर धार्मिक शिक्षा दी जाती है, तो मेरा इतना सा क्वेश्चन है, स्टेट इस चीज़ को कहीं वेरीफाई क्या की है कि संस्कृत स्कूलों में धार्मिक शिक्षा दी जाती है कि नहीं? अगर इस तरह की बातें एक माइनॉरिटी स्कूल को लेकर के की जाती हैं तो गलत है। इसलिए और उसका पूरा तरह से डिफेंड है कि क्वालिटी एजुकेशन को लेकर के जो Allahabad High Court ने फैसला दिया था, वो Madarsa Act में सारे सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है, एक पार्टिकुलर लैंग्वेज को नहीं पढ़ाया जाता है।
तो क्या ये सत्रह लाख जिन स्टूडेंटों के बारे में कहा गया कि उनके भविष्य पर एक तरह से अन-, आ, सवाल खड़ा हो गया कि वो कहाँ जाएं, क्या उनका अभी तक दूसरे स्कूलों में ट्रांसफ़र किया गया था, अभी पढ़ रहे थे?
नहीं नहीं, अभी चूंकि दो दिन पहले हाई उत्तर प्रदेश सरकार ने दो दिन पहले ही हाई कोर्ट के आर्डर का कंप्लायंस किया। How it is possible कि दो दिन के अंदर जो है सारे बच्चों को शिफ्ट किया जाए? इसीलिए ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने तुरंत प्रभाव से उसको जो है स्टे कर दिया है।
तो साफ है कि अब जो, आ, दो, जो याचिकाकर्ताओं के बीच संशय का माहौल था कि आखिर इस हाईकोर्ट के फैसले के बाद 17 लाख स्टूडेंट्स को कहाँ एकोमोडेट किया जाएगा, कहाँ उनका एडमिशन होगा, ये फिलहाल संशय टल गया। और जिस तरह की 2000 हाईकोर्ट के फैसला आने के पहले जो नियम चल रहा था, अब Supreme Court के इस स्टे के बाद वो नियम फिर से चलता रहेगा। अब जुलाई में, जुलाई के दूसरे सप्ताह में ये तय होगा कि आखिर हाईकोर्ट का फैसला सही था या जो याचिकाकर्ता है उनकी मांग गलत गलत है, ये Supreme Court तय करेगा। वीडियो जर्नलिस्ट सीपी सिंह के साथ अखिलेश राय, Republic Bharat.